Hello, good morning to all. आप सभी को गुड मॉर्निंग। आज हम Nursery क्लास के बच्चों को कैसे राइटिंग करना सिखाते हैं उसका, उसके बेस के बारे में बता रहे हैं, ठीक है। उसका बेसिक है, सबसे पहले वो हम जानेंगे, तभी Nursery के बच्चे को जो फर्स्ट टाइम पेंसिल पकड़ना सीखता है उसको हम लिखना सिखा सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर बच्चा जैसे दो या तीन साल का बच्चा है तो उसको कैसे हम पेंसिल पक-, पकड़ाना सिखाएंगे। तो फर्स्ट वन, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि बच्चे को सादा एकदम प्लेन पेज पे उसको कोई भी वैक्स कलर का पेंसिल आता है तो उसको आप दे देंगे, ठीक है। आप उसको देकर और लाइन ड्रॉ करवाएंगे। लाइन, लाइन ड्रॉ करवाएंगे तो उसमें सबसे पहले आता है आपका स्टैंडिंग लाइन। सबसे पहले क्या आता है? स्टैंडिंग लाइन। सबसे पहले बच्चों को क्या करेंगे हम? स्टैंडिंग लाइन सिखाएंगे। और सिखाएंगे कैसे, देखिए बताते हैं। स्टैंडिंग लाइन सिखाते समय बच्चे को अब ये नहीं कि एकदम ऐसे छोटा सा ही लाइन हम ड्रॉ करवाएंगे, ऐसा नहीं। उसको दे देंगे पेंसिल कलर और उसको बोलेंगे कि लाइन ड्रॉ करो, ऐसे एकदम बड़ा बड़ा लाइन, कॉपी जितना बड़ा वो उसको अपने आप दे देना है और बोलना है कि सीधी लाइन ऐसे खींचो। इसको बोलते हैं स्टैंडिंग लाइन। स्टैंडिंग लाइन मतलब अप से डाउन। स्टैंडिंग मतलब ये पार्ट है, ये क्या है? अप है। अप से डाउन, हमेशा क्या करना है? अप से डाउन आना है, ऊपर से नीचे की तरफ लाइन को क्या करना है? ड्रॉ करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बच्चों को क्या करेंगे, उसको एक पेंसिल देंगे और वो अपने आप से पकड़ेगा और उसको सिखाना है कि बच्चा बाबू देखो इस ऐसे लाइन को ड्रॉ करना है। तो वो क्या करेगा, सीधे कब अब लाइन वो खींचेगा तो ऐसे टेढ़ा भी हो सकता है, ऐसे टेढ़ा भी हो सकता है, कैसे भी टेढ़ा भी हो सकता है। वो लाइन खींचेगा तो बच्चा तो है पहली बार पेंसिल पकड़ रहा है तो ये है, है कि नहीं कि वो एकदम सीधा ही लाइन ड्रॉ करेगा, ऐसा हो नहीं सकता है। तो वो धीरे धीरे जैसे जैसे लाइन क्या करेगा, ड्रॉ करता जाएगा, उसका हाथ क्या होगा, उस पेंसिल के माध्यम से सादे पज-, पेज पर हाथ उसका बैठता जाएगा और धीरे धीरे वही बच्चा क्या हो जाएगा, धीरे धीरे लाइन को क्या करना, सीधी बनाना, एकदम सीधा बनाना सीख जाएगा।
ठीक है, इसको बच्चे को ये बताने के लिए उसको उसके पास per day fifteen to twenty minute बैठेंगे और उसको सिखाएँगे, हाथ पकड़ के सिखाएँगे। फिर अपने आप से वो धीरे धीरे गलत टेढ़ी लाइन खींचते खींचते, ऐसे टेढ़े खींचते खींचते और धीरे धीरे क्या करने लगेगा बच्चा, सीधी लाइन खींचने लगेगा। ठीक है, तो उसको हम पहले क्या करेंगे, स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करना बताएँगे, अप से डाउन, ऊपर से नीचे की तरफ। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं कुछ लाइन्स है उसको ड्रॉ करते हैं। तो ये हो गया आपका। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आप लोग को ध्यान रखना है कि बच्चा को क्या बताना है, स्टैंडिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन सिखाना है। ठीक है, यहाँ पे दिया है make the correct pair by tracing over the dots. बोला है कि यहाँ पे करेक्ट पेयर को क्या करना है, ट्रेसिंग करना है डॉट्स के माध्यम से। ठीक है, देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पे क्या कर रहा है कि यहाँ पे पेंसिल है, कि पेंसिल है तो पेंसिल को यहाँ पे देखिए डॉट दिया हुआ है, तो डॉट से क्या करेंगे, उसको ड्रॉ करेंगे नीचे तक, ऐसे ड्रॉ करेंगे एकदम पॉइंट से पॉइंट के पास। यहाँ पे कप है तो वहाँ पर इसको भी ड्रॉ करेंगे सीधी लाइन। तो जैसे जैसे बच्चे को आप ये देंगे डॉट करके, यहाँ पे तो बहुत कम है बट आप क्या कर सकते हैं, कॉपी पे बच्चा को एक डॉट बना के फिर दूसरे डॉट से बीच बीच डॉट डॉट करके बहुत सारा लाइन उसको बनाकर आप दे सकते हैं, ताकि बच्चा क्या करे, उसको एकदम सीधा लाइन ड्रॉ करना सीख जाए। और उसको प्रैक्टिस कराना है बहुत ज़्यादा ज़्यादा, दिन में दो या तीन बार पंद्रह से बीस मिनट या आधे घंटे भी आप लोग क्या कर सकते हैं, उसको ट्रेसिंग करवा सकते हैं एकदम स्टैंडिंग लाइन का सीधा सीधा। स्टैंडिंग लाइन को हिंदी में खड़ी लाइन भी बोलते हैं, तो उसको एकदम सीधी लाइन हम लोग क्या करेंगे, ड्रॉ, ड्रॉ करवाएँगे एकदम ध्यान से बच्चे को। ठीक है, और उसको बोलेंगे कि ये क्या है, उसको हमेशा बोलते जाएँगे कि say standing line, standing line, standing line, standing line, standing line, standing line. तो धीरे धीरे बच्चा वो क्या करेगा, आपकी वॉइस को कैप्चर कर लेगा और वो भी सीख जाएगा। उस कभी भी कोई उसको लाइन ऐसे ड्रॉ करे तो समझ जाएगा कि this is a standing line. ठीक है, तो ऐसे सिखाएँगे हम बच्चों को तो क्या करेगा, स्टैंडिंग लाइन सीख जाएगा। ठीक है, अब उसी तरह यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पे हम क्या, यहाँ पिक्चर्स, यहाँ पे क्या है, कुछ पिक्चर्स है। यहाँ पे जैसे एप्पल है, एप्पल को अब यहाँ पे जैम सिखाते हैं तो क्या होता है, उसको अब सीधी लाइन यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे, सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब यहाँ पे ट्री है तो ट्री में क्या होता है, वो लीफ होती है, पत्ती होती है, तो उसको ऐसे उस डॉट्स पे हम क्या करेंगे, सीधी एकदम ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे शू है तो शू का क्या होता है, वहाँ पे उसका सॉक्स है तो उस पर क्या करेंगे, सीधा लाइन ड्रॉ करेंगे। तो वैसे ही बच्चा क्या होगा, बच्चे धीरे धीरे क्या होगा, स्ट्रेट लाइन या इसको स्टैंडिंग लाइन बनाना सीख जाएगा। पहले तो थोड़ा गलत करेगा, बट धीरे धीरे जैसे वो प्रैक्टिस करता जाएगा, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेगा वो क्या करेगा, बच्चा स्टैंडिंग लाइन बनाना ईजिली वे में क्या कर सकता है, सीख सक सीख सकता है। तो इसलिए सभी मम्मी लोग से रिक्वेस्ट है कि बच्चे को आप एक सादा पेज दीजिए, प्लेन पेज, और उससे स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करवाइए, ठीक है। क्योंकि जितना वो स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करेगा उतना वो लाइन एकदम सीधा करना समझ जाएगा, सीख जाएगा और फिर उसको स्टैंडिंग लाइन आ जाएगा। किसी भी बच्चे को जो खासकर पहली बार पढ़ने जाते हैं तो उनको ये लाइन बनाना ज़रूर आना चाहिए, ठीक है। इसके आगे का जो नेक्स्ट आएगा, इसमें बहुत सारी लाइनें हैं, स्टैंडिंग लाइन होते हैं, स्लैंटिंग लाइन होता है, कर्व लाइन है, तो आपको एक एक वीडियो के माध्यम से हम आपको बताते जाएंगे। और आप अगर अपने बच्चे को ये सिखा दिए तो बच्चे जब बच्चा जब जाएगा क्लास में, फर्स्ट टाइम Nursery क्लास में उसका एडमिशन होगा, तो उसको ए वन, क ख ग घ, अ आ, ये सब उसको लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो जैसे जैसे हम बता रहे हैं आप उसको क्या कराइए, बच्चे को प्रैक्टिस कराइए, ठीक है। Thank you, धन्यवाद।